Hello guys, welcome back to my channel So, आपको वीडियो के टाइटल से ही पता चल गया होगा इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी VS Code को इंस्टॉल कैसे करते हैं So, अगर आप Windows यूज़ कर रहे हैं तो उसमें हम VS Code कैसे इंस्टॉल करते हैं आप देखना है, यहां पर सर्च बार में हमें लिखना है VS Code अब आप देख सकते हैं, जो फर्स लिंक आया है वो है code.visualstudio.com से तो इसी का हमें यूज़ करना है तो इसको मैं उपन कर दूँगी तो यह साइट खुल गई है अब आप देख सकते हैं, यहां पर लिखा हुआ है Download for Windows अगर आपको Mac के लिए करना है या Linux के लिए करना है उसके लिए different options है उनके लिए different links दिये हुए है हमें Windows के लिए करना है तो मैं जैस इस पर क्लिक कर दूँगी अब आप देखेंगे यहां पर download start हो चुका है अब आप देख सकते हैं हमारी जो file है .exe file यह download हो चुकी है अब मैं इस open file पर क्लिक करूँगी अभी मैंने .exe file को open किया हुआ है वो desktop पर open हुई होगी तो मैं इसको minimize कर रही हूँ तो यहां पर हमारा setup खुल गया है हमें क्या करना है I accept the agreement पर click करना है और next पर click करना है यहां पर default जो path है वो ही रहने दे अगर आपको change करना है तो आप कर सकते हैं मैं default setting ही रहने दे रही हूँ और यहां पर next पर click करना है again next पर click करना है अगर आपको desktop पर icon चाहिए तो आप यहाँ पे click कर सकते हैं मैंने इस पे click कर दिया है अगर आपको यह दो option भी चाहिए add open with code actions to window explorer file context menu and add open with code action to window explorer directory context menu तो आप click कर सकते हैं otherwise आप next पे जाए अब यहाँ पे install का button है इस पे click करना है install अब यहाँ पे सारी files क्या है install हो रही है अब आप देख सकते हैं यहाँ पे click है launch vs code it means जैसे ही इस button पे finish button पे मैं click करूँगी हमारा vs code open हो जाएगा तो मैं यहाँ पे click कर देती हूँ finish अब यह vs code open हो गया है यहाँ पे multiple आपको side मा icons दिख रहे होंगे एक बर मैं explain कर देती हूँ ही क्या है यह explorer तो basically इसमें यहाँ पे जिस भी folder पे आप काम कर रहे होंगे वो आपको show करेगा और अगर आपको clone करनी है कोई repository locally तो आप यहाँ से कर सकते हैं second option आपको दिख रहा है search जितने फाइल आपने open किया उसमें कुछ search करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं third आपका है source control fourth है आपका run and debug and fifth है यहाँ पे तो यहाँ से हम कोई भी extension डाउनलोड कर सकते हैं तो अब मुझे क्या करना है एक python में code लिखना है छोटा सा वो मैं आपको run करके दिखाऊंगी एक code लिखना है python का तो मुझे एक folder के अंदर file बनानी पड़ेगी तो मैं इसको minimize कर देती हूँ और desktop पे एक नया folder बना देती हूँ python नाम से अब मैं दुबारा vs code पे जाती हूँ तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी folder open नहीं है no folder opened तो यहाँ से हम क्या करेंगे folder को open कर लेंगे यहाँ से भी कर सकते हैं क्या तो आप उपर यह file option देख रहे हैं यहाँ पे भी click करके और option है हमारे पास open folder का आप इसको भी click कर सकते हैं then हमने यह folder बनाया है desktop पे तो यहाँ पे desktop पे जाएंगे और इस python folder को select कर देंगे और यहाँ पे select folder तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा python folder क्या है बन चुका है अब इसके अंदर एक file बनानी पड़ेगी देखो file बनाने के लिए यहाँ पे यह वाला option है अगर मुझे इस folder के भी अंदर folder बनाना है तो यहाँ पे new folder का भी option है और अगर मुझे refresh करना है तो मैं refresh भी कर सकती हूँ और यह collapse folder जब भी हम कोई project बनाते हैं तो उसमें बहुत सारे folders fine होते हैं तो अगर मुझे सबको minimize करना है तो इस option के help से मैं minimize कर सकती हूँ तो फिलाल मुझे एक file बनानी है तो मैं new file पे click करूँगी और यहाँ पे मैंने नाम दे दिया है test.py मैंने enter दबाया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे python की file create हो गई है python का logo आपको दिख रहा होगा तो मैं यहाँ पे print करवा रही हूँ hello world तो इस file को run करने के लिए हमें कुछ extensions की जरूत होती है तो यहाँ पे एक icon है extensions तो इस पे click करेंगे तो यहाँ पे आप search बार में लिखेंगे code runner तो आप इस वाले code runner पे first वाले पे click करेंगे तो already मैंने यह install किया हुआ है तो आप यहाँ से install कर सकते है यहाँ पे uninstall लिखा हुआ है वहाँ पे सिर्फ install का एक button आएगा आप उस पे click कर सकते है इसका use क्या है यहाँ पे आप नीचे जाएंगे तो आप इसके usage भी बढ़ सकते है basically इससे क्या होगा एक play button बनेगा आप right hand side पे देख सकते है आप इस button को press करेंगे और आपका code run हो जाएगा इसके अलावा एक और extension की ज़रुत है हमें python का code run करने के लिए वो है python का extension तो यहाँ पे आप लिखेंगे python तो आप देख सकते हैं हमारा first जो python का extension आया है वो है Microsoft की तरफ से तो आप इस पे click करेंगे यह भी already मैंने install किया हुआ है अगर आपने नहीं किया है तो आप कर सकते हैं तो यह दो extension आपने डाउनलोड कर लिए है code runner और python तो अब आप ही क्या कर सकते हैं python ये code को run कर सकते हैं तो इस file को मैं close कर देती हूँ और हम चलते हैं अपने explorer पे तो अब मैंने क्या करना है right click दमाना है और run code पे click करना है या तो मैं ये कर सकती है हूँ या तो मैं just ये बटन दबाके run कर सकती हूँ तो मैंने ये button प्रेस कर दिया है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि Hello World प्रिंट हो चुका है तो आप यहाँ पे इस तरीके से Python कोड लिख सकते हैं Java कोड लिख सकते हैं C++ कोड लिख सकते हैं C का कोड लिख सकते हैं आपको उसके लिए क्या करना पड़ेगा Proper Extensions Download करने पड़ेंगे तो मैंने आपको यह कोड रन करके दिखा दिया है तो इस वीडियो में हमने VS Code को कैसे इंस्टॉल करते हैं वो देखा और उसके अंदर Python कोड कैसे रन करते हैं वो देखा अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिलकुल मत बूलना तो इस वीडियो में इतना ही I hope आपको सब को समझा गया होगा Thanks for watching